हेलो एवरीवन, अब आपको इस चैनल पर L T, T G T, P G T में जो मैथ्स आती है उसका सोल्यूशन मिलने जा रहा है। अभी तक हमने जो पढ़ा है उसमें अलजेब्रा का पार्ट लिया हुआ जो कि थ्योरी ऑफ इक्वेशन पर बेस्ड है। हमने 16 क्वेश्चंस आपको सॉल्व करके दे दिए हैं जो प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। ये भी क्वेश्चन LT 2018 का है, क्वेश्चन लॉग पर बेस्ड है। लिखा हुआ क्वेश्चन है लॉग 4 बेस है बच्चों एक्स माइनस वन, ये सब आप जानते होगे, लॉग की बेसिक प्रॉपर्टी भी आप जानते होगे। इस स्टेप में हमने क्या किया, लॉग में जो बेस है उसको बस 2 की पावर लिखा और x minus one, log two base पर एक्स माइनस थ्री। प्रॉपर्टी जो इसमें यूज होने जा रही है वो इस तरह से, अगर लॉग में कभी एक्स स्क्वायर लिखा होता है, ध्यान देना यहाँ पे बेस में मान लो कुछ भी 10 मान लो, अगर एक्स स्क्वायर लिखा है तो इस केस में तो 2 आगे आता है, मल्टीप्लाई में आता है, लेकिन अगर यहीं पे ऐसे लिखा होता लॉग 10 स्क्वायर और एक्स लिखा होता, जब बेस में पावर आती है तो वो 1 बाई होकर के आती है, यहाँ पे 2 मल्टीप्लाई हुआ, यहाँ पे 2 डिवाइड में आ गया, या 2 1 अपॉन में होकर मल्टीप्लाई होगा, तो 1 बाई टू लॉग 10 बेस पर एक्स लिखा जाएगा। तो ये दो प्रॉपर्टी हमें यूज करनी है, दो प्रॉपर्टी कह दो या यूँ कह दो कि इसका यूज करना है। ये दो प्रॉपर्टी में जो डिफरेंस है वो मैंने आपको बताया हुआ, ठीक है। तो यहाँ पे 2 स्क्वायर लिखा तो ये 2 पावर जो आगे आ जाएगी 1 बाई टू हो जाएगा, लॉग 2 बेस पर x minus one equal to log two base पर एक्स माइनस थ्री, टू का दोनों साइड अगर मल्टीप्लाई कर दो तो लॉग 2 बेस पर x minus one equal to two यहाँ आएगा, वो पावर इस पर लगा दें, चलो यहाँ पे अभी लिख देते हैं, एक साथ नहीं करते हैं। अगली स्टेप में ये जो 2 है इसकी पावर लग जाएगा, 2 बेस पर एक्स माइनस थ्री की पावर बन जाएगा, और ये लॉग 2 बेस पर एक्स माइनस वन के इक्वल चल ही रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे लॉग अगर हटाओगे तो क्या मिलेगा, x minus one equal to मिल जाएगा एक्स माइनस थ्री का स्क्वायर, इसका स्क्वायर आप ओपन भी कर लो, x square plus nine minus का सिक्स एक्स, और यहाँ पे क्या है एक्स माइनस वन है। इसको और सॉल्व करना है, सभी को उसी तरफ ले चलते हैं, तो एक्स स्क्वायर सिक्स एक्स और माइनस का वन मिलके माइनस का सेवन एक्स, माइनस का वन उधर जाके प्लस का हो जाएगा टेन, तो plus ten equal to zero. इस इक्वेशन को सॉल्व करो, एक्स माइनस फाइव और एक्स माइनस टू इसके फैक्टर हो जाएंगे, यहाँ से एक्स की वैल्यू निकल के आ गई x equal to two and five. अब हमें देखना है क्या एक्स की दोनों वैल्यू एक्सेप्ट करनी होंगी। देखिए लॉग एक्स जो अगर है किसी पर बेस मान लो, मान लो 10 पर ही मान लो, अगर एक्स ये अगर डिफाइन होता है तो उस केस में कंडीशन ये होती है कि x should be greater than zero होना चाहिए, एक्स कैसा हो ग्रेटर देन 0 होना चाहिए। तो यहाँ पे जो भी एक्स की वैल्यू आई ग्रेटर देन 0 तो है, पॉजिटिव है ना दोनों, तो यहाँ पे दोनों एक्स की वैल्यू एक्सेप्ट करेंगे। अगर किसी क्वेश्चन में फैक्टर करने पे सपोज करो x equal to minus two आता और एक्स इक्वल टू फाइव आता, उस केस में इस वैल्यू को हम लोग छोड़ देते हैं, केवल ये वाला आंसर मानते, तो यहाँ पे सोल्यूशन एक निकलता, लेकिन अभी कितने आएंगे, दो सोल्यूशन आएंगे, तो आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ए हो जाएगा। मिलते हैं बच्चों next, thank you very much.